गुजरात हाई कोड का कल ओडर आया कि देश के लोग जो हैं वो प्रधानमंत्री जी की एजुकेशनल कॉलिफिकेशन के बारे में जानकारी नहीं ले सकते इससे पूरा देश एक तरह से स्तब्ध है क्योंकि हम लोग जनतंत्र में रहते हैं और जनतंत्र के अंदर तो प्रश्न पूछने की और जानकारी मांगने की आजादी होनी चाहिए प्रधानमंत्री शिक्खा निए प्रश्न कराए अर्विंद केज्रिवाल के पुचिश हाज्याट्टाका जोडिमाना करा हुए छे शे विशय के निए सोनी बार सांगबादेक बोईठोके रायजन करें दिल्लीर मुख्खा मंत्री तुरे धरें की कारोने प्रधानमंत्री शिक्खा गोता जुंकोता बेशी हुआ प्रविजन दिल्लीर मुख्ख मंत्री बलें प्रजातम्त्रे जानबार ओधिकार सबारा छे ताई डेशे प्रधान मुंच्री किंग बाहन्नानो राजनुतिक नेतार शिख्खा गोत जुंकोता जानते चावाटा अपराज नौई पिनी बोलेन शिख्खा कम थाकाटा लज्जार विशाय नौई भारत बोशे एकनो अनेक गोरिब लुका छेन जारा दुमुठो दुबेला भात खेते पारेनना किन्तु किछु किछुखेतरे शिख्खा थाकाटा जोरुरी बेक्ते गोतो कुम्पनी ते कुनो मैरेजा राखते हले शाधरुन तो MPA पास करा लुक के अग्रादिकार दावा हुए ठिक शेभाबे कुनो प्रथानमुंत्रे शिख्खा गोतो जुग गोता कम थाकले अनेक समस्षाय पोर्ते हुए देश के प्रशुंग उपस्थापण करे GST नूटबंदीर कथा तुले धरेंतिनी शेशुंगे ग्लोपल वार्मिंग जलबाईर परिपोर्तों तैमन की छुनाई प्रथानमुंत्री एई बक्तोब्ब बाच्चादेर काचे उँ शुभा पाएनी ताचरा ब्रिष्टी किंगबा मैखला आकाशे राधर हेलिकॉप्टर की भाबे किंगबा बीमानेर गोती बिती लखो कोड़ा जाए ना एथोरूने प्रथामुंत्री बक्तोब्ब जनोकोने काचे हाश्यूस बदो छिलो एफबे एकर पोड एक बग्तो बोपुस्था पन कोड़े दिल्ली मुखमुंत्री अर्विंद केज्रिवाल गुजरात हाई कोड का कल ओडर आया कि देश के लोग जो हैं वो प्रधानमंत्री जी की एजुकेशनल कॉलिफिकेशन के बारे में जानकारी नहीं ले सकते हैं इससे पूरा देश एक तरह से स्थब्ध है क्योंकि हम लोग जनतंत्र में रहते हैं और जनतंत्र के अंदर तो प्रश्न पूछने की और जानकारी मांगने की आजादी होनी चाहिए किसी का भी कम पढ़ा लिखा कोई गुनाह नहीं है किसी का भी अनपढ़ होना कोई गुनाह नहीं है कोई पाप नहीं है हमारे देश में इतनी गरीबी है अपने घर की परिस्थितियों की वज़े से अपने घर की हालात की वज़े से बहुत लोग ऐसे हैं जो नहीं पड़ पाते जिनको पूरी अच्छी शिप्चा नहीं मिल पाती मैंने ये जानकारी क्यों मांगी हमारे देश को आजाद हुए 75 साल हो गए इन 75 सालों में देश उतनी तरक्य नहीं कर पाया जितनी तरक्य करनी चाहिए थी आज लोगों में बहुत ज़्यादा बेचैनी हैं लोग बहुत तेजी से तरक्य चाहते हैं हम 21 सदी में रह रहे हैं 21 सदी का भारत 21 सदी का युवा बहुत एस्पिरेशनल है वो बहुत तेजी से तरक्की चाता है, रोजगार चाता है, महिंगाई से छुटका रहा चाता है, वो चाता है कि भारत तेजी से तरक्की करे ऐसे में देश के प्रधानमंतरी का पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी है पर जब हम देखते हैं कि प्रधान मंतरी मोधी जी के हर दूसरे तीसरे दिन कुछ ऐसे बयान आते हैं जो देश को विचलित कर देते हैं जैसे एक उनका बयान आया कि नाली में से जो गैस निकलती है उस गैस से चाई बनाई जा सकती है मतलब उस गैस को एनरजी के रूप में इस्तिमाल करके उससे चाय बनाई जा सकती है कोई भी जानकार आदमी पढ़ा लिखा आदमी इस किसम की बात नहीं करेगा एक उनका बयान आया कि अगर किसी दिन बारिश हो रही है और बादल है तो बादलों के पीछे होाई जाज जो है उसको राडार नहीं पकड़ पाएगा यह तो जिसने भी सुना उसे लगा कि ये क्या बात कर रहे हैं आर्मी के लोगों ने, फौज के लोगों ने, एर फोर्स के लोगों ने, बच्चों ने, पढ़ने वाले बच्चों ने, युवाओं ने जब ये बात सुनी, तो उन्हें बड़ा अटपटा सा लगा, उससे ऐसे लगता है कि उनका विज्ञान के बारे में, साइंस के बारे मे आया पूरी दुनिया उस टाइम प्रधानमंत्री जी को देख रही थी पूरी दुनिया के सामने देशवासी एक तरह से बड़े embarrassing feel कर रहे थे एक और में देख रहा था प्रधानमंत्री मोदी जी बच्चों को address कर रहे हैं बच्चों को वो बता रहे थे कि कैसे climate change जो है वो ऐसा कुछ नहीं है कोई climate change नहीं है अब climate change global climate change global warming जो है ये बहुत बड़ा सक्ते है ये पूरी दुनिया मानती है पूरी दुनिया के अंदर इस पे खूब काम चल रहा है अगर हमारे देश के प्रधानमंत्री ऐसी बात करेंगे कि climate change कुछ नहीं है global warming कुछ नहीं है तो फिर तो उसके उपर हम action भी कैसे ले पाएंगे और मैं देख रहा था उसमें जो बच्चे सुन रहे थे वो दबी जबान में हस रहे थे ऐसे में ये संदे होता है और ये प्रश्ण उठता है कि क्या हमारे देश के प्रधानमंत्री पढ़े लिखे हैं और कितने पढ़े लिखे हैं प्रधानमंत्री जी के कुछ वीडियो हमने देखे एक भाशन में वो कह रहे हैं कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ मैं गाओं के स्कूल गया था उससे जादा मेरी कोई पढ़ाई नहीं हुई है प्रधान मंतरी का पढ़ा लिखा होना क्यों जरूरी है प्रधान मंतरी को एक ही दिनों में सेकड़ो फैसले लेने होते है विज्ञान से संबंदित अर्थवेवस्था से संबंदित अगर प्रधान मंतरी पढ़े लिखें नहीं होंगे तो ये अफसर आके तरह तरह के किसम किसम के लोग आके उनको बहला के कहीं भी दस्खत करवा के ले जाएंगे कहीं भी कुछ भी पास करवा के ले जाएंगे जैसे नोट बंदी हुआ नोटबंदी से देश को बहुत खामियाजा बोगतना पड़ा नोटबंदी से देश एक तरह से दस साल पीछे चला गया इतना जादा नोटबंदी से पूरी देश की अर्थेवस्था को नुकसान हुआ अगर देश के प्रधानमंतरी पड़े लिखे होते तो कभी किसी हालत में नोटबंदी न करते जी एस्टी लागू किया गया जी एस्टी बहुत अच्छा कॉंसेप्ट था लेकिन जिस तरह से लागू किया गया इसने पूरी अर्थेवस्था का बिड़ा गर्थ कर दिया आज अगर पड़े लिखे प्रधानमंतरी होते तो जी एस्टी ठीक से देश के अंदर लागू होता किसानों के तीन काले कानून लागू किये गए जिस तरह से वो कानून लाए गए बिना लोगों से पूछे बिना बातचीत किये ये समझ में नहीं आता कि किसने जाके प्रधानमंतरी जी के कान भरे और उन्होंने वो कानून पास कर दिया अंत पंत में एक साल के बाद वो तीनों कानून वापस लेने पड़े तो इस तरह से कोई भी व्यक्ति जाके प्रधानमंतरी जी को बेकूफ बना सकता हैगा प्रधानमंतरी जी पढ़े लिखे नहीं होंगे पिछले कुछ वर्षों के अंदर साथ हजार स्कूल देश के अंदर बंद कर दिये गए देश की अबादी एक तरफ बढ़ रही है स्कूल तो बढ़ने चाहिए थे लेकिन साथ हजार स्कूल बंद कर दियेगा इसका मतलब देश में शिक्षा को तवजू नहीं दी जारी जो तवजू दी जानी चाहिए एक अंपर देश कैसे तरक्की करेगा हाई कोट के ओर्डर ने प्रधान मंत्री जी की शिक्षा को लेके जो संशय था वो और बढ़ा दिया है इस बाद का लोगों को जवाब नहीं मिल पाया कि प्रधान मंत्री जी कितने पड़े लिखे हैं कुछ डिग्री इधर उदर एक दिन अमिद्शा जी ने प्रेस कॉनफरेंस करके कुछ वर्ष पहले डिग्री दिखाई थी अगर डिग्री है और वो çaही है तो डिग्री दिखाई क्यों दिल दे नी क्यों नी जा रही गुजरात विश्व विद्याले अदिली विश्व विद्याले डिग्री क्यों नहीं दे रहे उनकी जानकारी क्यों नहीं दे रहे तो लोगों के मन में दो यह आंसर है क्यों नहीं दे रहे एक ही हो सकता इसलिए नहीं दे रहे क्योंकि यह हंकार है कि मैं क्यों दूँ मेरी डिगरी मानने मांगने वाले ये कौन होते हैं इनकी आउकात क्या है पर जनतंतर के अंदर इस तरह के प्रशन तो ठीक नहीं है इस तरह का हैंकार तो ठीक नहीं है अगर जनता मांगती है तो देनी चाहिए और दूसरा प्रशन जनता के मन में ये उठ और ये नहीं समझ में आता कि अगर प्रधान-मंत्रि जी दिल्ली विनें विश्व विद्याले से पढ़े गुज़ात विश्व विजविद्याले से पढ़े तो गुज़रात Lesh है मेरे सामने कि क्या 21 सदी के भारत के प्रधान मंत्री पढ़े लिखे होने चाहिए है डज इंडिया नीड एंड एजुकेटेड पी एम आप अगर कोई कंपनी चलाते हैं और अपनी कंपनी के लिए कोई मैनेजर हायर करते हैं तब भी उसमें लिखते हैं कि यह शुद बी अंबी ए कौलिफिकेशन लिखते हैं तो क्या देश को चलाने वाले सबसे बड़े मैनेजर बड़े लिखे होने चाहिए या नहीं होने चाहिए अगर आपके कोई प्रेश्ट एक इंपारटेंट प्रश्न हैं सारे देश के सामने एहन प्रश्न है आज भारत bहुत जबर्दस तरीके से से तरक्की कर सकता है कि सविश सदी का भारत कि किस वविश सदी के भारत के प्रधान मंतरी पड़े लिखे होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए ये प्रश्ट करेंग हे और ये बहुत अहम प्रश्ट कि था ते अच्वोण पर्जुन्तुई फिर्ची परवुर्त्योंना आपडेट नी शौंगे थाकून। धुन्दुबात।